दोस्तों रिफंड का प्रोसेस पे अप्लाई करने के बाद में अगर आपका मैसेज अप्रूव हो जाता है, अप्रूव होने के बाद में क्या होता है कि आपका पैसा नहीं आया, मतलब अप्रूव हो गया। तो होता क्या है कि जब हम लोग रिफ़ंड के लिए अप्लाई करते हैं उसी समय रिजेक्ट या पेंडिंग रिव्यू के लिए बताया जाता है, अप्रूवल के बारे में बताया जाता है। तो उस समय क्या होता है कि जब हम लोग किसी भी रिफ़ंड को अप्लाई करते हैं तो अप्लाई होने के बाद में क्या होता है कि उस पर लिखा जाता है, एक जीमेल आता है और जीमेल पर लिखा हुआ डायरेक्ट आता है कि your refund is a review, review के लिए आपका रिफ़ंड चला गया, ठीक है, इस तरीके करके मैसेज आता है आपके जीमेल अकाउंट पे। तो रिव्यू के लिए आता है, रिव्यू करने के बाद में बाद में आता है we can't provide your refund, मैं आपको रिफ़ंड नहीं दे सकता। पहला ये आता है। दूसरा ये आता है कि आपका जो अप्रूवल हो चुका है refund, your your refund is approval, ठीक है, तो आपका रिफ़ंड अप्रूवल हो गया। बट यहाँ पर और एक प्रॉब्लम क्या आपको देखने को मिल रहा है कि जब हम लोग अप्रूव भी करवा दे रहे हैं, रिफ़ंड को अप्रूव भी हो जा रहा है, तो उसके बाद में आपके जीमेल अकाउंट पर बैलेंस नहीं आ रही है। तो यहाँ पर कुछ और रूल यहाँ पर अप्लाई हो जाता है गूगल प्ले का। तो अगर उस रूल के अंदर में अगर आप आते हो तो हो सकता है उस रूल के कारण आपको रिफ़ंड नहीं मिलता है। तो जैसे कि आपको गूगल प्ले का काफ़ी ज़्यादा रिफ़ंड पॉलिसी है जो आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप सही से प्रोसेस कर रहे हो और सही से करने के बाद में आपका क्या हो रहा है कि रिफ़ंड अप्रूव हो जा रहा है और अप्रूव होने के बाद में आपको रिफ़ंड नहीं मिल रहा है, तो क्या रीज़न इसमें हो सकता है कि आपको रिफ़ंड सक्सेसफुल नहीं मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो ताकि इस तरीके की वीडियो आपको देखने को मिलते रहे। और किसी प्रकार की आपको प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ चैनल पर कमेंट करो, मैं उस पर ज़रूर वीडियो आपको बना कर दूँगा, या हो सकता है तो मैं आपको रिप्लाई भी कर दूँगा। तो सिंपली क्या होता है कि अप्रूव पे जैसे ही आपका हो जाता है, अप्रूव होने के बाद में नेक्स्ट स्टेप रहता है गूगल प्ले का कि आपके जीमेल अकाउंट पर वो आपको बैलेंस सेंड कर दे। बट अगर नहीं आया है तो यहाँ पर एक रोल होता है गूगल प्ले का कि अगर आप किसी भी जीमेल अकाउंट से, किसी भी जीमेल अकाउंट से आप कितना परचेज़ करते हो वो मैटर नहीं करता, आप कितना आइटम को परचेज़ किए हो, कितना टाइम किए हो, आप हो सकता है बीस से पच्चीस आइटम को परचेज़ किए हो, बट उसमें आप कम से कम पाँच ही रिफ़ंड को मार सकते हो। मतलब कि एक जीमेल अकाउंट से मिनिमम और मैक्सिमम आप जो भी मान लो आप पाँच रिफ़ंड से ज़्यादा नहीं मार सकते। पाँच रिफ़ंड अप्रूव भी होगा, उसका बैलेंस भी मिल जाएगा। लेकिन जैसे ही और, और आप ज़्यादा का ज़्यादा रिफ़ंड मारते हो, पाँच का बाद छठा वाला भी अप्रूव होगा, सतवां भी अप्रूव होगा, आठवां भी, सब अप्रूव होगा, बट पाँचवा के बाद में जितना भी अप्रूव होगा उस सब का सिर्फ अप्रूव का ही मैसेज आएगा, आपको उसका अकाउंट में बैलेंस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ क्लियर कर लो कि अगर पाँच बार कर लिए हो तो उसका रिफ़ंड आपको देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और अगर आपको पाँच बार रिफ़ंड होने के बाद में आपको अप्रूवल हो जा रहा है, उसके बाद नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों ये तो प्रॉब्लम आप समझ गए होंगे। बट अगर पाँच, पाँच के अंदर में ही अप्रूव होकर नहीं मिल रहा है तो ऐसा नहीं हो सकता। अगर अप्रूव होगा तो आपके जीमेल अकाउंट पे आएगा, तो आप जीमेल पे चेक कर सकते हो। और बाकी होता है कि अप्लाई का ऑप्शन, तो अप्लाई का ऑप्शन आइए मैं आपको बहुत ही बेटर तरीके का बता रहा हूँ कि गूगल प्ले को आप किस तरीके से अप्लाई करके एकदम बेटर तरीके से बता रहा हूँ जिस पर आपको सक्सेसफुल हो जाएगा। तो चलिए मैं ब्राउज़र पर चलकर आपको दिखाता हूँ। आके डायरेक्ट यहाँ पर सर्च मारना है, कोई भी लिंक से नहीं जाना है आपको। यहाँ पर देख सकते हो play dot Google dot com ऐसे करके आपको सर्च करना है, ठीक है।
Play dot Google dot com यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। बिल्कुल स्पेलिंग मिस्टेक करोगे तो कभी भी ये साइट जो मैं खोल के अभी दिखा रहा हूँ वो साइट आप में नहीं खुलेगा। तो बिल्कुल देख सकते हो कि सही स्पेलिंग डालोगे तो उसके बाद में इस तरीके के एक नया साइट यहाँ पर ओपन हो जाएगा बिल्कुल प्ले स्टोर का। अगर गलत स्पेलिंग डालोगे तो डायरेक्ट प्ले स्टोर ही ओपन हो जाएगा, ये क्रोम पे ओपन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है कि थ्री डॉट का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में देख सकते हो कि आपको छठा नंबर पर जो अकाउंट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है उस पर ही आपको क्लिक करना था, ठीक है दोस्तों। उस पर जैसे ही क्लिक करो तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कोई भी ऑर्डर हिस्ट्री पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो ऑफर तो कोई भी नहीं है, बट ऑर्डर हिस्ट्री यहाँ पर देख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर पहले का जो भी यहाँ पर रिफंड मारा होगा या कुछ भी परचेज़ किया होगा बिल्कुल फुल्ली डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर रिफंड भी अगर किया होगा तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। देख, देख, देख सकते हो दोस्तों। उसके बाद में आपको सिंपली अगर रिफंड मारना है तो रिफंड मारने के लिए रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है उस पर ही क्लिक करना है। दोस्तों रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर देख सकते हो कि आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ एरो का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि छः ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो कोई सा भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो जो जिस जो जिससे आप रिलेट कर सकते हो ऑप्शन से। उसके बाद में आप यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर आपको डिस्क्राइब इशू लिख देना है। तो यहाँ पर लिख देना है कि आई आई वांट रिफंड ऐसे करके आपको यहाँ पर लिख देना होगा। उसके बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब दोस्तों सबमिट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि 48 आवर के बाद में आपको इसका डिसीजन आपको बता दिया जाएगा। और जैसे कि मैंने बताया कि जीमेल अकाउंट पर आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा, अप्रूवल या रिव्यू या फिर we can't provide your refund, ये तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों इसके बाद में आपको रिफंड यहाँ पर सक्सेसफुल हो भी सकती है, नहीं भी अगर आप सही टाइमिंग पर रिफंड मारते हो 48 आवर के अंदर में मारे हो तो ठीक है, अगर ओल्ड रिफंड को मार सकते हो, ओल्ड पर भी कभी कभी ऐसा रिफंड मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको रिफंड ले सकते हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक।